पूरा मामला थाना धामपूर के अंतरगत आने वाले ग्राम पांडली मांडू के उच प्रात्मिक विध्याले का है जहां पर कुछ समय पहले सरकार द्वारा पानी के टंकी की फिटिंग हुई थी और उसमें बच्चों को पानी पीने के लिए 15-20 टोटिया लगाई गई थी जिसको बीती राज चोरो ने अपना निशाना बनाया उच प्रात्मिक विध्याले पांडली मांडू के प्रधाना चारिये बुवनेश्वर कुमार जी का कहना है कि हमने जब कल शाम स्कूल की छुटी की थी तब यहां पर सभी पानी के टंकी के उपर टोटी लगी हुई थी लेकिन जब हमने सवेरे स्कूल खोला तब हमें वह टोटी उद्री हुई नजर आई जिन है चोर अपने साथ ले गए अब शासन प्रशासन से हमारी यही प्रात्ना है क्या विध्याले में आए और इसकी जाच कर उचित कारवाई करने की किरपा करे और ऐसे टोटी चोरों को मिलने पर कड़ी से कड़ी सजा दी जाए जो यह सोचते हैं के उनका कोई कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा दूसी तरफ ग्राम पंचायद घर इसकूल के अंदर है और उसमें सीसी टीवी कैमरा भी लगा हुआ है और एक ग्राम पंचायद सचीवी की ड्यूटी भी लगी हुई है और वह मांदे भी प्राप्त करता है सरकार से लेकिन आज तक उसका ना तो ताला खुला है और ना ही सीसी टीवी कैमरा चालू है सोचने वाली बात ये है कि सरकार जब पूरे पैसे लगा चुकी है और सचीव को मांदे भी दे रही है तो फिर भी इतनी बड़ी धानली क्यों हो रही अगर पंचायद घर के सचीवाले का सीसी टीवी कैमरा चालू होता तो आज यहें चोर कैमरे में कैद हो चुके होते जनता का कहना है कि काग्जों के अंदर ऐसे सचीवाली एक खोलने से जनता का क्या फायदा उच अभी कारी आए और इसकी जाच करे देखे धामपूर से हमारे समधाता इसरा रहमत की रिपोर्ट सारी तंक्या हमारी जो है चोरियों महीं कितनी टोटी थी यह 14 टोटी थी कल थी हाँ कल थी यह जो आपने चुटी गी है कल तक थी और ऐसी घड़ना है उससा पहले वी दो दिन बार हो चुगी है क्या आपके स्कूल में आज़ पास यहां कहीं सीसी टीवी कैमरा नहीं है नहीं सीसी टैमरा लगे है पंचार घड़ जो है यहां इसकूल के बिजले प्रंगड के वीच में लेकिन वो भी चालो नहीं है पिजनाओर की सभी ताज़ा खबरों से जड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को बेल आइकन पर क्लिक कर सबस्क्राइब करें